तो आज हम देखने वाले एक कोशन जिसमें बोला गया है वाट आर एलोई तो एलोई क्या है चलिए समझते क्या है एलोई एलोई इस अ होमोजीनियस मिक्स्चर और और मोर मेटल और और मेटल और नॉन मेटल तो यहां पर एक वर्ड आया है है होमोजीनियस मिक्स्चर सबसे बहले इस वर्ड को समझते कि होमोजीनियस मिक्स्चर क्या होता है इसका हिंदी मीनिंग होता है कि एक जैसा मिक्स्चर what does it mean एक जैसा तरी समझते हैं इसका मैं एक्जामपल आपको एक सॉलूशन से दूँगा मानने जी सपोस किजिए कि मैंने एक बीकर लिया उस बीकर में पानी लिया और उस पानी में कुछ नमक यहने कि सॉल्ट उठाया उसके अंदर घोल दिया उसको अच्छे से स्टीरिंग कर दिया हिला के मिला दिया अब सपोस किजिए कि वो जो नमक है जो सॉल्ट है वो पूरी तरीके से घुल चुका है पानी के अंदर अब क्या है कि मैं सपोस करता हूं दो प्लेट लेता हूं उसके अंदर एक डॉट एक बूंद उस सॉलूशन में से उठाता हूं जिसमें न के layer solution के जितना उस एक बूंद में quantity नमक की को कि तनी Voor दूसरे व्ले डॉड में दूसरे वा दीपोंद में भी मिलेगा यफ़ाने कि एसा नहीं उसकता कि एक में कुछ अलग मिल जाया उते confirma के मैं घृग्जन जया हो जैंट ऐसा नहीं से था कि एक जगा ज्यादा नमक हो गया एक जगा कम हो गया यह पॉसिबल नहीं है यह कब होता है जब आपने अच्छे तरीकिसे उस सॉलुशन को रेडी नहीं किया अच्छे तरीकिसे मिलाएं नहीं है पर यहां पर एलॉय की जब बात करें तो हम ऐसे सॉलुशन या ऐसे mixture लेंगे चहांपे वो mixture जो है वो proper condition में है okay students आपने बहुत अच्छे तरीकी से उसको prepare किया है वो homogeneous है okay I hope आपको clear हो किया होगा homogeneous mixture क्या है तो चलिए अब focus करते हैं alloy की definition पे तो जो alloy है वो actually एक homogeneous mixture ही होता है अब वो mixture किसका हो सकता है या तो 2 meters का हो सकता है मेटल मेटल या फिर मेटल नॉन मेटल या बहुत सारी मेटल या फिर बहुत सारी नॉन मेटल या मेटल नॉन मेटल के combination या नि mixture को बोला जाता है alloy okay students I hope clear हो गया होगा अगर इसके example की बात करते हैं तो जो steel है वो एक तरगा alloy है जब steel बनाया जाता है तो उसमें iron and carbon का mixture किया जाता है दोनों को combine किया जाता है तब जाके हमको क्या मिलता है steel तो steel जो है एक तरगा alloy है okay students I hope clear हो गया होगा अगर आपको हमाई वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या knowledge मिला तो please हमाई चनल को subscribe किजिए and वीडियो को like जिरू करें आज के लिए इतना ही thank you